नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Usha Vlogs में। आज कुछ अलग करते हैं फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को सुनाती हूँ एक बहुत महान जो कहानीकार है, उपन्यासकार हैं हिंदी के, मुंशी प्रेमचंद की एक बहुत अच्छी कहानी सुहाग की साड़ी। ये ये कहानी जो स्वतंत्रता आंदोलन हुआ था हमारा, उसमें जो विदेशी कपड़ों की होली भी जलाई गई थी फ्रेंड्स, उस पर आधारित है। और ये बहुत ही सुंदर कहानी है। इसमें स्वतंत्रता आंदोलन के विषय पे तो ये घटना है, लेकिन इसमें दो जो पात्र हैं, नायक और नायिका, मतलब हीरो और हीरोइन है जो इस कहानी के, मतलब गौरा देवी और रतन सिंह, उनके जो आपसी दाम्पत्य जीवन, उनके आपस की कहानी, उनके घर की कहानी, उस पर आधारित है। ये बहुत ही सुंदर कहानी बुन रखी है उनके आपस में प्रेम और उनके मतभेद सब पे। तो मुंशी प्रेमचंद मैं पहले से बहुत पढ़ती थी फ्रेंड्स, मेरा भैया लाता था बुक्स, वो भी बहुत पढ़ता था प्रेमचंद की कहानियाँ और मुझे बहुत पसंद थी। मुझे सबसे ज़्यादा पसंद थी कि उन्होंने जो समाज की कुरीतियाँ थी उनके साथ कभी समझौता नहीं किया। बहुत से लोग होते हैं जो समाज की कुरीतियों से समझौता कर लेते हैं, बहुत से लोग होते हैं जो उनको चाहते हैं कि ऐसे चलें क्योंकि उनका फ़ायदा होता है, वो साम दुष्ट प्रवृत्ति के होते हैं, सामंती प्रवृत्ति के होते हैं, उनका फ़ायदा होता है। बहुत से लोग होते हैं जो नहीं जी पाते हैं। प्रेमचंद भी इसी में थे, वो मतलब या तो उनका विरोध करते हैं, पूरी तरीके से बगावत करते हैं और बदलने की कोशिश करते हैं। तो फिर पूरी तरीके से हम प्रेमचंद को कह सकते हैं कि वे क्रांतिवीर थे। वे उन्होंने बंदूक नहीं उठाई, सिर्फ कलम उठाई, यही अंतर है। नहीं तो क्रांतिवीरों में और उनमें कोई फ़र्क नहीं था। तभी सरकार ने उनकी, उन्होंने नाम बदल के भी लिखा, बहुत ही कहानियाँ मत, उनकी मतलब किताबें जब्त की, कहानियों में बैन लगाया, लेकिन वो रुके नहीं। और आडंबरों का और दबे शब्दों में तो अंग्रेज सरकार का जो गुलामी की थी उसमें विरोध किया था उन्होंने, और जो आडंबरों का तो उन्होंने खुल के विरोध किया था। और जैसे जो उनकी कहानियों में जो जो सामाजिक
यंत्रणा या आर्थिक यंत्रणा झेलने वाले।
वाले जो उनके पात्र थे उनकी संघर्ष कथा दिखा रखी है उन्होंने। और पतितों और पतिताओं का जीवन जो बिल्कुल उस समय अगर उनका ज़िंदगी में कोई कलंक लग जाता था या कोई उनकी ज़िंदगी में ऐसी घटना हो जाती थी तो समाज बिल्कुल स्वीकार नहीं करता था, उनका संघर्ष उन्होंने दिखा रखा है। तो आज ये कहानी सुनिए फ्रेंड्स, आप पूरा वीडियो देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। हो सकता है वीडियो थोड़ा बड़ा ही बन जाए, लेकिन आज देखिए आपको ये कहानी पूरा सुनेंगे तो आपको बहुत मतलब कुछ आपको मलाल नहीं रहेगा पूरा वीडियो सुनने का, आपको बहुत खुशी होगी कि आपने बहुत ही अच्छा यह कहना भूल है कि दाम्पत्य सुख के लिए स्त्री पुरुष के विचार स्वभाव में मेल होना आवश्यक है। श्रीमती गौरा और श्रीमान कुंवर रतन सिंह में कोई बात न मिलती थी। गौरा उदार थी, रतन सिंह कौड़ी कौड़ी को दांतों से पकड़ते थे। वो हंसमुख थी, रतन सिंह चिंताशील थे। वह कुल मर्यादा पे जान देती थी, रतन सिंह इसे आडंबर समझते थे। उनके सामाजिक व्यवहार और विचारों में भी घोर अंतर था। वह यहाँ उदारता की बाजी रतन सिंह के हाथ में थी। गौरा को सहभोग से आपत्ति थी, विधवा विवाह से घृणा थी और अछूतों के प्रश्न से विरोध। रतन सिंह इन सभी व्यवस्थाओं के अनुमोदक थे। ऐसा है फ्रेंड्स कि जो महिलाएँ थी उस समय की, वो पूरी तरीके से उनके दिमाग में ये बात थोपी जाती थी कि सामाजिक कुल मर्यादा का पालन करना है। कुल मर्यादा के नाम पे बहुत से उन्हें जो सामाजिक रीति रिवाज थे थोपे जाते थे और सामाजिक नियमों को थोपा जाता था। जैसे विधवाओं की स्थिति उसमें वो बिल्कुल भी विधवा समझौता नहीं करती थी। उस समय विधवा विवाह वगैरह पाप समझा जाता था। और दलितों और अछूतों की स्थिति भी जो थी, जाति व्यवस्था बहुत ही ज़्यादा मज़बूत थी, तो वो बिल्कुल भी सामाजिक नियमों को नहीं तोड़ना चाहती थी। और अगर ये भी समाज का भी ये था कि अगर कोई पुरुष सामाजिक नियमों को तोड़ते थे या सामाजिक सुधार करते थे तो उन्हें समाज स्वीकार कर लेता था फिर भी, लेकिन महिलाओं को स्वीकार नहीं करता था। या तो उन्हें समाज छोड़ देता था या उन्हें समाज को छोड़ना पड़ता या समाज में रह के बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता था। तो उनकी मजबूरी भी थी।
थी कि वो सामाजिक कुरीतियों का विरोध नहीं कर पाती थी, क्योंकि मैंने पहले भी आपको बताया कि जो समाज से मतलब तिरस्कृत हो जाते थे या जिनका जीवन ही भी कलंकित हो जाता था तो समाज उन्हें एक्सेप्ट नहीं करता था। आजकल की स्थिति बहुत बदल गई है फ्रेंड्स। आजकल अब लोग सोचते हैं कि मतलब ऐसे समाज से तिरस्कृत नहीं किया जा सकता है, मतलब किसी से भी गलती हो सकती है, अपराध हो सकता है, नियम टूट सकते हैं, लेकिन वो ज़माना अलग था। राजनीतिक विषयों में भी यह विभिन्नता और भी जटिल थी। गौरा वर्तमान स्थिति को अमर, अटल, अपरिहार्य समझती थी, इसलिए वह नरम गरम कांग्रेस, स्वराज्य, होम रूल सभी से विरक्त थी। कहती है, मुट्ठी भर पढ़े लिखे आदमी क्या बना लेंगे, चने कई बाढ़ फोड़ सकते हैं। रतन सिंह पक्के आशावादी थे। राजनीतिक सभा की पहली पंक्तियों में बैठने वाले, कर्म क्षेत्र में सबसे पहले कदम रख उठाने वाले, स्वदेश व्रतधारी और बहिष्कार के पूरे अनुयायी। इतनी विषमताओं पर भी उनका दाम्पत्य जीवन सुखमय था। कभी कभी उसमें मतभेद अवश्य हो जाता था, पर वे समीर के झोंके थे जो स्थिर जल को हल्की हल्की लहरों से आभूषित कर देते हैं। वे प्रचंड झोंके नहीं थे जिनसे सागर विप्लव क्षेत्र बन जाता है। थोड़ी सी सदीक्षा सारी विषमताओं और मतभेदों का प्रतिकार कर प्रतिकार कर देती थी। मतलब ये है कि वो ये भी सोचती थी कि ये मतलब दास्तां नहीं जाएगी या स्वराज मिलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि उस समय की परिस्थितियाँ भी ऐसी थी। लेकिन रतन सिंह पूरे आशावादी थे और इतने मनभेद होते हुए भी मतभेद होते हुए भी उन लोगों में मनभेद नहीं होता था, क्योंकि विवाद होते थे लेकिन बहुत थोड़े होते थे, लेकिन उनमें इतना भेदभाव मतलब ये है कि बड़ा उनमें कभी भी वाद विवाद नहीं होता था।
विदेशी कपड़ों की होलियाँ जलाई जा रही थीं। स्वयं सेवकों के जत्थे भिखारियों की भांति द्वारों पर खड़े हो हो के विलायती कपड़ों की भिक्षा मांगते थे और कदाचित ही कोई द्वार था जहाँ उन्हें निराश होना पड़ता हो। खद्दर और गाड़े के दिन फिर आ गए थे। नयन सुख, नयन दुख, मल मल, मन मल और तंजेब तनबेद हो गए थे। रतन सिंह ने आगे गौरा से कहा, लाओ ये सब विदेशी कपड़े संदूक में से निकाल दो, दे दूँ। गौरा, अरे तो इसी घड़ी कोई शायद निकली जाती है, फिर कभी दे देना। रतन, वहाँ लो वाह लोग द्वार पर खड़े कोलाहल मचा रहे हैं और तुम कहती हो कि फिर कभी दे देना। गौरा, तो यह कुंजी लो और निकाल के दे दो, मगर यह सब है लड़कों का खेल। घर फूंकने से न स्वराज कभी मिला है और नहीं कभी मिलेगा। रतन, मैंने कल ही तो इस विषय पर तुमसे घंटों सिरपच्ची की थी और उस समय तो तुम मुझे सहमत हो गई थी, आज तुम फिर वही शंकाएँ करने लगी। गौरा, मैं तुम्हारे अप्रसन्न हो जाने के भय से चुप हो गई थी। रतन, अच्छा शंकाएँ फिर कर लेना, इस समय जो जो करना है वह करो। गौरा, लेकिन मेरे कपड़े तो न लोगे ना? रतन, सब देने पड़ेंगे, विलायत का एक सूत भी घर में रखना मेरे प्रण को भंग कर देगा। इतने में राम टहल साइस ने बाहर से पुकारा, सरकार लोग जल्दी मचा रहे हैं, कहते हैं अभी कई मोहल्लों का चक्कर लगाना है, कोई गाड़े का टुकड़ा हो तो मुझे भी मिल जाए, मैंने भी अपने कपड़े दे दिए। केसर महरी कपड़ों की गठरी लेके बाहर जाती हुई दिखाई दी। रतन सिंह ने पूछा, क्या तुमने भी अपने कपड़े देने जा रही हो? केसर ने लजाते हुए कहा, हाँ सरकार, जब देश छोड़ा है तो मैं कैसे पहनूं? रतन सिंह ने गौरा की ओर आदेशपूर्ण नेत्रों से देखा। अब वह विलंब न कर सकी। लज्जा से सिर झुकाए संदूक खोल के कपड़े निकालने लगी। एक संदूक खाली हो गया तो उसने दूसरा संदूक खोला। सबसे ऊपर एक सुंदर रेशमी सूट रखा हुआ था जो कुंवर साहब ने किसी अंग्रेजी कारखाने में सिलाया था। गौरा ने पूछा, क्या यह सूट भी निकाल दूं? रतन, हाँ हाँ, इसे किस दिन के लिए रखोगी? गौरा, यदि मैं जानती कि इतनी जल्दी हवा बदलेगी तो कभी यह सूट न बनवाने देती, सारे रुपये खून खून हो गए। मतलब उसने जब उसने देखा कि सब दे रहे हैं, मेहरी लोग भी दे रहे हैं, तो वो नहीं रोक पाई, उसे देने ही पड़े। रतन सिंह ने कुछ उत्तर न दिया। तब गौरा ने अपना संदूक खोला और जलन के मारे स्वदेशी विदेशी सभी कपड़े निकाल निकाल के फेंकने लगी। वह आवेश प्रवाह में आ गई। उनसे कितनी ही बहुमूल्य फंस फंसी जाकेट और साड़ियाँ थीं जिन्हें किसी समय पहनकर वह फूली न समाती थी। बास बास साड़ियों के लिए तो उसे रतन सिंह से बार बार तकाजे करने पड़ते थे, पर इस समय सबकी सब आंखों में खटक रही थी। रतन सिंह उसके भावों को ताड़ रहे थे। स्वदेशी कपड़ों का निकाला जाना उन्हें अखर रहा था, पर इस समय चुप रहने में ही कुशल समझते थे, क्योंकि उन्हें पता चल गया क्योंकि कि गौरा को बहुत गुस्सा आ गया है। इस पर भी एक दो एक बार वाद विवाद की नौबत आ ही गई। एक बनारसी साड़ी के लिए तो वह झगड़ बैठे, उसे गौरा के हाथों से छीन लेना चाहा, पर गौरा ने एक न मानी, निकाल।
ही फेंका। सहसा संदूक में से एक केसरिया रंग की तंजेब की साड़ी निकल आई, जिस पर पक्के आंचल के पल्ले टंगे हुए थे। गौरा ने उसे जल्दी से लेके अपनी गोद में छिपा लिया। रतन सिंह ने पूछा, कैसी साड़ी है? गौरा, कुछ नहीं, तंजेब की साड़ी है, आंचल पक्का है। रतन, तंजेब की है तो ज़रूर विलायती होगी, उसे अलग क्यों रख लिया? क्या वह बनारसी साड़ियों से भी अच्छी है? गौरा, अच्छी तो नहीं है, पर मैं इसे न दूँगी। रतन, वाह, इस विलायती चीज़ को मैं न रखने दूँगा, लाओ इधर। गौरा, नहीं, मेरी खातिर इसे रहने दो। रतन, तुमने मेरी खातिर से एक भी चीज़ न रखी, मैं क्यों तुम्हारी खातिर करूँ? गौरा, मैं पैरों पड़ती हूँ, जिद न करो। रतन, स्वदेशी साड़ियों में से जो चाहो रखो, लेकिन इस विलायती चीज़ को मैं न रहने दूँगा। इसी कपड़े की बदौलत हम गुलाम बने, यह गुलामी का दाग है, अब मैं नहीं रख सकता, लाओ इधर। गौरा, मैं इसे न दूँगी, एक बार नहीं हज़ार बार कहती हूँ न दूँगी। रतन, मैं इसे लेकर ही छोड़ूँगा, इस गुलामी के पटके को, इस दासत्व के बंधन को किसी तरह न रखूँगा। गौरा, नाहक जिद करते हो। रतन, आखिर तुम तुमको इससे क्यों इतना प्रेम है? गौरा, तुम तो बाल की खाल निकालने लगते हो, इतने कपड़े थोड़े ही हैं, एक साड़ी रख ली तो क्या है? रतन, तुमने अभी तक इन होलियों का आशय ही न समझा। गौरा, खूब समझती हूँ, सब ढोंग है, चार दिन में जोश ठंडा पड़ जाएगा। रतन, तुम केवल इतना बतला दो कि एक साड़ी तुम्हें क्यों इतनी प्यारी है तो शायद मैं मान जाऊँ। गौरा, यह मेरी सुहाग की साड़ी है। रतन जरा देर सोच के, तब तो मैं इसे कभी न रखूँगा, मैं विदेशी वस्त्र को यह शुभ स्थान नहीं दे सकता, इस पवित्र संस्कार का यह अपवित्र स्मृति चिन्ह घर में नहीं रख सकता, मैं इसे सबसे पहले होली की भेंट करूँगा। लोग कितने हतबुद्ध हो गए थे कि ऐसे।
शुभ कार्यों में भी विदेशी वस्तुओं का व्यवहार करने में संकोच न कर, करते थे। मैं इसे अवश्य होली में दूँगा। गौरा, कैसा अपशकुन मुँह से निकालते हो रतन? ऐसी सुहाग की साड़ी का घर में रखना ही अपशकुन है, अमंगल, अनिष्ट और अनर्थ है। गौरा, यों चाहे ज़बरदस्ती छीन ले जाओ, पर खुशी से न दूँगी। रतन, तो फिर मैं ज़बरदस्ती ही करूँगा, मजबूरी है। यह कह के वो लपके और गौरा के हाथों से छाड़ की वो लपके कि गौरा के हाथों से साड़ी छीन लूँ। गौरा ने उसे मजबूती से पकड़ लिया और रतन की ओर कातर नेत्रों से देख के कहा, तुम्हें मेरे सर की कसम। केसर महरी बोली, बहू जी की इच्छा है तो रहने दीजिए। रतन सिंह के बढ़े हुए हाथ रुक गए, मुख मलिन हो गया, उदास होके बोले, मुझे अपना व्रत तोड़ना पड़ेगा, प्रतिज्ञा पत्र पर झूठे हस्ताक्षर करने पड़ेंगे, खैर यही सही।
शाम हो गई थी, द्वार पे स्वयंसेवक गण शोर मचा रहे थे, कुंवर साहब जल्दी आइए और श्रीमती जी से भी कह दीजिए हमारी प्रार्थना स्वीकार करें, बहुत देर हो गई है। इधर रतन सिंह असमंजस में पड़े हुए थे कि प्रतिज्ञा पत्र पर कैसे हस्ताक्षर करूँ, विदेशी वस्त्र घर में रखकर स्वदेशी वस्त्र का पालन क्यों कर होगा।
आगे कदम बढ़ा चुका हूँ, पीछे नहीं हट सकता, लेकिन प्रतिज्ञा का अक्षरशः पालन करना अभीष्ट भी तो नहीं, केवल उसके आशय पर लक्ष्य रखना चाहिए। इस विचार से मुझे प्रतिज्ञा पत्र पर हस्ताक्षर करने का पूरा अधिकार है। त्रिया हट के सामने किसी की नहीं चलती। यूँ चाहो तो एक ताने में ही काम निकल सकता है, पर उसे बहुत दुख होगा, बड़ी भावुक है, उसके भावों का आदर करना मेरा कर्तव्य है। गौरा भी चिंता में डूबी हुई थी। सुहाग की साड़ी सुहाग का चिन्ह है, उसे आग कितने अपशकुन की बात है। ये कभी कभी बालकों की भांति जिद करने लगते हैं, अपनी धुन में किसी की भी नहीं सुनते, बिगड़ते हैं तो मानो मुँह नहीं सीधा होता। लेकिन वो बेचारे भी अपने सिद्धांतों से मजबूर हैं, झूठ से उन्हें घृणा है। प्रतिज्ञा पत्र पर झूठी स्वीकृति लिखनी पड़ेगी, उनकी आत्मा को बड़ा दुख होगा और धर्म संकट में पड़े होंगे। वह भी तो नहीं हो सकता कि सारे शहर में स्वदेशी अनुरागियों के सिरमौर बन के उस प्रतिज्ञा पत्र पर हस्ताक्षर करने से आनाकानी करें। कहीं मुँह दिखाने को जगह न रहेगी, लोग समझेंगे बना हुआ है, पर शगुन की चीज़ कैसे दूँ। इतने में उसने राम टहल साइस को सिर पे कपड़ों के का गट्ठर लिए बाहर जाते देखा। केसर मेहरी भी एक गट्ठर सिर पे रखे हुए थी। पीछे पीछे रतन सिंह हाथ में प्रतिज्ञा पत्र लिए जा रहे थे। उनके चेहरे पर ग्लानि झलक रही थी, जैसे कोई सच्चा आदमी झूठी गवाही देने जा रहा हो। गौरा को देख के उन्होंने आँखें फेर ली और चाहा कि उसकी निगाह बचा के निकल जाऊँ। गौरा को ऐसा जान पड़ता था कि उसकी आँखें कि उनकी आँखें डबडबाई हुई हैं। वह राह रोक के बोली, जरा सुनते जाओ। जाने दो, दिग न करो रतन सिंह, लोग बाहर खड़े हैं। उन्होंने चाहा कि पत्र को छिपा लूँ, पर गौरा ने उसे उनके हाथ से छीन लिया। उस उसे गौर से पढ़ा और एक क्षण चिंतामग्न रहने के बाद बोली, वह साड़ी भी लेते जाओ। रतन, रहने दो, अब मैंने अब तो मैंने झूठ लिख ही दिया है। गौरा, मैं क्या जानती थी कि मैं क्या जानती थी कि तुम ऐसी कड़ी प्रतिज्ञा कर रहे हो। रतन, या तो मैं तुमसे पहले ही कह चुका था। गौरा, मेरी भूल थी, क्षमा कर दो और इसे लेते जाओ। रतन, जब तुम इसे देना अपशकुन समझती हो तो रहने दो, तुम्हारी खातिर थोड़ी सी झूठ बोलने में मुझे कोई आपत्ति नहीं है। गौरा, नहीं लेते जाओ, अमंगल के भय से तुम्हारी आत्मा का हनन नहीं करना चाहती। यह कह के उसने अपनी सुहाग की साड़ी उठा के पति के हाथों में रख दी। रतन ने देखा गौरा के चेहरे पे एक रंग आता है, एक रंग जाता है, जैसे कोई रोगी अंतर स्थल विषम वेदना को दबाने की चेष्टा कर रहा हो। उन्हें अपनी अहृदयता पर लज्जा आई। हाँ, केवल अपने सिद्धांत की रक्षा के लिए, अपनी आत्मा के सम्मान के लिए मैं इस देवी के भावों का वध कर रहा हूँ। यह अत्याचार है। साड़ी गौरा को देख के बोले, तुम इसे रख लो, मैं प्रतिज्ञा पत्र को फाड़े डालता हूँ। गौरा ने दृढ़ता से कहा, तुम न ले जाओगे तो मैं खुद जाकर दे आऊँगी। रतन सिंह विवश हो गए, साड़ी ली और बाहर चले आए।
उस दिन से गौरा के हृदय पे एक बोझ सा रहने लगा। वह दिल बहलाने के लिए नाना उपाय करती, जलसों में भाग लेती, सैर करने जाती, मनोरंजक पुस्तकें पढ़ती, यहाँ तक कि कई बार नियम के विरुद्ध थिएटरों में भी गई। किसी प्रकार अमंगल कल्पना को शांत करना चाहती थी, पर यह आशंका एक मेघ मंडल की भांति उसके हृदय पे छाई रहती थी। जब पूरा एक महीना गुजर गया और उसकी मानसिक वेदना दिनों दिन बढ़ती गई तो कुंवर साहब ने उसे कुछ दिनों के लिए अपने इलाके पर ले जाने का निश्चय किया। उनका मन उन, उन उन्हें उनके आदर्श प्रेम पर नित्य तिरस्कार किया करता था। वह अक्सर देहातों में प्रचार का काम करने जाया करते थे, पर अब अपने गाँव से बाहर न जाते तो संध्या तक जरूर लौट आते। उनकी एक दिन की देर उनका साधारण सिरदर्द और जुकाम उसे अव्यवस्थित कर देते थे। यह बहुधा बुरे स्वप्न देखा करती थी। किसी अनिष्ट के काल्पनिक अस्तित्व की छाया उसे अपने चारों ओर मंडराती हुई प्रतीत होती थी। मतलब यह है दोस्तों कि उसके मन में ये वहम बैठ गया था कि सुहाग की साड़ी जलाई तो कुछ ना कुछ अनिष्ट जरूर होगा। वह तो देहात में पड़ी हुई आकांक्षाओं की कठपुतली बनी हुई थी। इधर उसकी सुहाग की साड़ी स्वदेशी प्रेम की वेदी पे भस्म होके ऋषि प्रदायिनी भभूत बनी हुई थी। दूसरे महीने के अंत में रतन सिंह उसे लेकर लौट आए। मतलब उसके दिल में पूरी तरीके से ये वहम बैठ गया था कि कुछ ना कुछ अनिष्ट जरूर होगा। गौरा को वापस आए तीन चार दिन हो चुके थे। अब असबाब के संभालने और नियत स्थान पर रहने में वो इतनी व्यस्त हो रही थी कि घर से न बाहर न निकल सकी थी। कारण यह था कि केसर मेहरी उसके जाने के दूसरे दिन ही काम छोड़ के चली गई थी और उसे चतुर दूसरी मेहरी न मिली मिली न थी। कुंवर साहब का साइस राम टहल भी छोड़ गया था। बेचारे कोचवान को साइस का भी काम करना पड़ता था। संध्या का समय था। गौरा बरामदे में बैठी आकाश की ओर एक टक ताक रही थी। चिंताग्रस्त प्राणियों का एकमात्र यही अवलंब है। सहसा रतन सिंह ने आके कहा, चलो आज तुम्हें स्वदेशी बाजार की सैर करा लाएं। यह यह मेरा ही प्रस्ताव था, पर चार दिन यहाँ आए हो गए, इधर जाने का अवकाश ही न मिला। गौरा, मेरा तो जाने को जी नहीं चाहता, यहीं बैठ के कुछ बातें करो। रतन, नहीं चलो देख देख आए, एक घंटे में लौट आएँगे। अंत में गौरा राजी हो गई। इधर महीनों से वह बाहर न निकली थी। आज उसे चारों तरफ एक विचित्र शोभा दिखाई दी। बाजार कभी इतने रौनक पर न था। वह स्वदेशी बाजार में पहुँची तो जुलाहों और कौरियों ने अपनी अपनी दुकान सजाए बैठे देखा। सहसा एक वृद्ध कौरी ने आके रतन सिंह को सलाम किया। रतन सिंह चौंक के बोले, राम टहल तुम अब कहाँ हो?
राम टहल का चेहरा श्री संपन्न था। उसके अंग अंग से आत्मसम्मान की आभा झलक रही थी। आँखों में गौरव ज्योति थी। रतन सिंह को कभी अनुमान न हुआ था कि अस्तबल में साफ़ करने वाला बुढ़ा रामटहल कभी इतना सौम्य और इतना भद्र पुरुष है। वो बोला, सरकार, अब तो अपना कारोबार करता हूँ। तब से आपकी गुलामी छोड़ी थी, तब से ही अपने काम में लग गया। आप लोगों की निगाह गरीबों पर पड़ गई थी, हमारा भी गुजर हो रहा है। यह नहीं तो आप जानते ही हैं कि किस हालात में पड़ा हुआ था। रतन तो भाई अब मुँह मीठा कराओ, यह बाजार लगाने की मेरी ही सलाह थी। बिक्री अच्छी तो होती है? रामटहल हाँ सरकार, आजकल खूब बिक्री हो रही है, माल हाथों हाथ उड़ जाता है। यहाँ बैठते हुए एक महीना हो गया, पर आपकी कृपा लोगों के आपकी कृपा से लोगों के चार पैसे थे, वे बेबाक हो गए। भगवान की दया से रूखा सूखा भोजन भी दोनों समय मिल जाता है, और क्या चाहिए। मालकिन की सुहाग की साड़ी का होली में आना चाहिए कहिए और बाजार का चमकना कहिए। लोगों ने कहा, जब इतने बड़े आदमी हो के ऐसे शगुन की चीज़ की परवाह नहीं करते हैं तो हम विदेशी कपड़े क्यों रखें। जिस दिन होली जली है उस उसके दो तीन दिन पहले ही सरकार इलाके पे चले गए थे। उसके पहले भी सरकार कई दिनों तक घर से बहुत कम निकलते थे। मैं तो यही कहूँगा कि सारी माया उसी सुहाग की साड़ी की है। मतलब यह है कि विदेशी कपड़ों की होली जली तो स्वदेशी स्वरोजगार जो जुलाहे वगैरह हैं उन्होंने अपना काम शुरू किया। तो फिर देखिए फ्रेंड्स कैसी संपन्नता आई उस आंदोलन से भी। इतने में एक अधेड़ स्त्री गौरा के सामने आकर बोली, बहू जी मुझे भूल तो नहीं गई? गौरा ने सर उठाया तो सामने केसर महरी खड़ी थी। वह सुंदर साड़ी पहने हुई थी, हाथ पांव में मामूली गहने भी थे, चेहरा खिला हुआ था, स्वाधीन जीवन का गौरव एक एक भाव से स्फुटित हो रहा था। गौरा ने कहा, इतनी जल्दी भूल जाऊँगी? अब कहाँ हो? हमें लौटने भी नहीं दिया, बीच में ही उड़ भागी। केसर, क्या करूँ सरकार, अपना काम चलते देखकर सब्र न हो सका। जब तक रोजगार न चलता था तब तक लाचारी थी। पेट भरने के लिए सेवा टहल कर्म कुकर्म सभी करना पड़ता था। अब आप लोगों की दया से हमारे भी दिन लौट आए हैं। अब दूसरा काम नहीं किया जाता। अगर बाजार का यही रंग रहा तो अपनी कमाई खाई न झुकेगी। यह सब आपकी साड़ी की महिमा है, उसकी बदौलत हम गरीबों के कितने ही घर बस गए। एक महीना पहले इन दुकान वालों में से किसी की रोटियों का ठिकाना न था। कोई सायसी करता था, कोई तारों बजाता था, यहाँ तक कि आदमी मेहतर का भी काम करते थे। कितने ही भीख मांगते थे। अब तो सब अपने धंधे में लग गए हैं। सच पूछो तो तुम्हारी सुहाग की साड़ी ने हमें सुहागिन बना दिया, नहीं तो हम सुहागिन होते हुए भी विधवाएँ थीं। सच कहती हूँ, सैकड़ों जबानों से नित्य ही दुआएँ निकलती हैं कि आपका सुहाग अमर हो, जिसने हमारी जात को सुहाग बन का दान दिया। रतन सिंह एक दुकान पर बैठ के कुछ कपड़े देखने लगे। गौरा का भावुक हृदय आनंद से पुलकित हो रहा था। उसकी सारी अमंगल कल्पनाएँ सब स्वप्नवत विच्छिन्न होती जा रही थी। आँखें सजल हो गई थी और सुहाग की देवी अश्रु संचित नेत्रों के सामने आंचल फहरा के उसे आशीर्वाद दे रही थी। उसने रतन सिंह को भक्तिपूर्ण आँखों से देखा, मेरे लिए भी एक साड़ी ले लो। जब गौरा यहाँ से चली तो सड़क की बिजलियाँ जल चुकी थी। सड़कों पे खूब प्रकाश था। उसका हृदय भी आनंद के प्रकाश से जगमगा उठा। रतन सिंह ने पूछा, सीधे घर चलूं? गौरा, नहीं, छावनी की तरह होते हुए चलो। रतन बाज़ार खूब सजा हुआ था। यह ज़मीन लेकर एक स्थायी बाजार बनवा दो, स्वदेशी कपड़ों की दुकानें हों। गौरा, खैर किसी से किराया न लिया जाए। रतन, बहुत खर्चा पड़ेगा। गौरा, मकान बेच दो, रुपये ही रुपये हो जाएँगे। और कहाँ रहेंगे, पेड़ों तले? रतन सिंह। गौरा, नहीं, गाँव वाले मकान में। रतन, सोचूँगा। गौरा, जरा देर में। इलाके भर में खूब कपास की खेती कराओ, जो कपास बोए उसकी बेगार माफ़ कर दो। रतन, हाँ तदबीर अच्छी है, दूनी उपज हो जाएगी। गौरा कुछ देर सोचने के बाद, लकड़ी बिना दाम दो तो कैसा हो, जो चाहे चरखे बनवाने के लिए कट कटा ले जाए। रतन, खूब लूट मच जाएगी। गौरा, ऐसी बेईमानी कोई न करेगा। जब उसने इस गाड़ी से उतर के घर में कदम रखा तो चित्त शुभ कल्पनाओं से स्फुटित हो रहा था, मानो कोई बछड़ा खूंटे से छूट के किलौले कर रहा हो। देखिए दोस्तों, जब उसने देखा कि लोग इतनी दुआएँ दे रहे हैं उसे और कितनी औरतें जो जिन जिन जो बत बोली थी कि हम हमारे भी सुहाग के दिन वापस आ गए, वो इतनी दवा दुआएँ दे रही हैं कि जो कह रही थी कि हम सुहागिन होते हुए भी विधवाओं का ऐसा जीवन जी रहे थे और हमारे घर में सुख सुविधाएँ और सुहाग वापस आ गया। तो उसका जीवन मतलब उसका मन जो जो भी उसके मन में जो बुरी कल्पनाएँ थी चली गई। तो फिर महिलाएँ ऐसे मतलब इतना कोमल था महिलाओं का मन होता है महिलाओं का मन कि एकदम बदल जाता है अगर उन्हें अच्छा संगत मिले। उन्हें गौरा को रतन सिंह का जैसा पति मिला था जिसने उसके विचार पूरी तरीके से बदल दिए थे, नहीं तो वो भी रूढ़िवादी विचारधारा की मतलब अच्छी महिला होते हुए कुछ उसके मन में रूढ़िवादी विचारधारा बसी हुई थी, वो समाज का भी वो था, लेकिन पूरी तरीके से बदल गई थी उसकी विचारधारा। और ऐसा ही होता है, महिलाओं का मन एकदम बदल जाता है और वो मतलब अपने पति से भी ज़्यादा भावुक हो गई थी और भी ज़्यादा बदल गए थे, क्रांतिकारी और भी ज़्यादा विचार हो गए थे। तो ऐसे करके महिलाओं का मन भी ऐसे एकदम बदल जाता है और वो उनसे भी ज़्यादा भावुक और मतलब समाज के लिए भलाई सोचती हैं। इस कहानी से हमें यही सीखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, आजकल भी स्थिति ऐसी है, बहुत चीज़ों में महिलाएँ रूढ़िवादी विचारधाराओं को ज़्यादा थोपा जाता है। कुछ महिलाएँ तो इन विचारों को बाद में बहुत हद तक छोड़ देती हैं जो मतलब पढ़ी लिखी होती हैं। पढ़ी लिखी ना, कम ही पढ़ी लिखी भी हों, अनपढ़ी भी हों तो वो इंसान की अपनी मानसिकता होती है। लेकिन कुछ महिलाएँ नहीं छोड़ पाती हैं, लेकिन बहुत महिलाएँ छोड़ देती हैं और विचार बदल जाते हैं, क्योंकि आजकल का समाज ही बहुत हद तक बदल गया है और पढ़े लिखे लोग ही ज़्यादा हैं, पढ़े लिखे ज़्यादा उन्नत विचारों को अपनाते हैं और अनपढ़ भी लेकिन ये होता है कि अनपढ़ पढ़े लिखे से नहीं होता है, बहुत लोग अनपढ़ होते हैं लेकिन उनका दिमाग पढ़े लिखों से भी ज़्यादा विकसित होता है। और बताइए फ्रेंड्स, आपको आज की मेरी कहानी कैसी लगी और आपने इसको इससे आपको इससे कुछ सीखने को मिला कि नहीं मिला? ये कहानी मुझे बहुत पसंद थी फ्रेंड्स, मैं पढ़ती थी तो मैंने सोचा आप लोगों को भी सु, सुना दूँ इसलिए। और आगे भी अगर आपको पसंद आई तो ज़रूर लाइक करें और कमेंट करें और मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स, और आगे भी मेरे वीडियोस को देखते रहें। ओके फ्रेंड्स, नमस्ते।